हेलो दोस्तों, कैसे हो दोस्तों? आज का हमारा टॉपिक है MS Access का introduction. What is MS Access. So दोस्तों, उसके लिए हम चलते हैं हमारे नोट्स के ऊपर। दोस्तों, MS Access क्या है? MS Access इन हिंदी में पूरा का पूरा हम जानेंगे, शुरू से लेकर अंत तक जानेंगे, हम बेसिक से लेकर एंड तक सारी की सारी चीज़ें इसमें हम जानने वाले हैं। तो MS Access, MS Access को दोस्तों ऑफिस एक्सेस या माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस के नाम से भी जाना जाता है। यह एक डेटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर होता है, जिसे हम नॉर्मली D B M S, D B M S भी कहते हैं। D B M S database को इसके द्वारा हम बना सकते हैं MS Access के द्वारा और मैनेज कर सकते हैं। इसके द्वारा हम रिपोर्ट बना सकते हैं। और इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि इसके ज़रिए डेटाबेस बनाने और मैनेज करने के लिए हमें किसी प्रकार की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जैसे कि एसक्यूएल, पाइथन आदि इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती। यह जीयूआई यानी ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस पर काम करता है। इसको कोई भी थोड़ी सी जानकारी के साथ भी इस्तेमाल कर सकता है। इसमें हम किसी भी तरह की एंट्री बना सकते हैं, रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं, डेटा एंट्री लिस्ट आदि आसानी से बना सकते हैं। अगर आप डेटाबेस के बारे में थोड़ा बहुत जानते हैं तो आपको फ्रंट एंड या बैक एंड के बारे में भी पता होगा। यदि नहीं पता तो दोस्तों फ्रंट एंड, फ्रंट एंड क्या होता है? एक वेबसाइट जिसे आप देख रहे हो, उस पर काम कर रहे हो, तो वो क्या हो गई, एक फ्रंट एंड होगा, फ्रंट एंड हो गया। लेकिन उसका डेटा कहाँ पड़ा हुआ है? हम तो एक्सेस कर पा रहे हैं, गूगल पे हम एक्सेस करते हैं, कुछ भी खोल लेते हैं, ओपन हो जाता है, तो वो क्या है, फ्रंट एंड। पर उसका डेटा कहीं तो पड़ा होगा ना, जिसे हम सर्वर बोलते हैं, उसे बोलते हैं बैक एंड। सर्वर को नॉर्मली हम बैक एंड कह सकते हैं कि वो बैक एंड है जहाँ पे हमारा डेटा स्टोर होता है। तो क्या है, MS Access का इस्तेमाल फ्रंट एंड और बैक एंड दोनों के रूप में किया जाता है। फ्रंट एंड में हम इसके जीयूआई यानी ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का इस्तेमाल करके इसमें एंट्री बनाते हैं और बैक एंड में इसका इस्तेमाल विजुअल बेसिक और ASP.NET के जरिए किया जाता है। ठीक है, MS Access का एक उदाहरण समझते हैं। एक कंपनी है, उसमें दस हज़ार एम्प्लॉय काम करते हैं, जिनका डेटा, उनके नाम, फ़ोन नंबर, ईमेल आदि को हमें स्टोर करके रखना। अब मान लीजिए हमें यह सारा डेटा कुछ रजिस्टर में लिख कर रखते हैं। अगर हमें किसी एक एम्प्लॉय के बारे में जानकारी निकालनी है तो हम हमें उस रजिस्टर में एक एक करके ढूंढना पड़ेगा। लेकिन हम अगर इस डेटा को MS Access में बनाए तो यह डेटा इजीली कुछ ही सेकंडों में फाइंड हो जाएगा। MS Access के उपयोग क्या-क्या हो सकते हैं? MS Access के इस्तेमाल से हम किसी भी चीज़ का डेटाबेस तैयार कर सकते हैं, डेटाबेस के बारे में नहीं पता तो हम अगले आने वाले लेक्चर में पढ़ेंगे कि what is database and how to create database. M S M S Access का इस्तेमाल फ्रंट एंड और बैक एंड, जो कि मैंने आपको बता दिया है, दोनों के लिए किया जाता है। एम एस एक्सेस का इस्तेमाल स्कूल, कॉलेजेज, स्टूडेंट, कंपनी में डेटा स्टोर करने के लिए किया जाता है। अगर आप एक नेट प्रोग्रामर है तो आपको, आप डेटाबेस के लिए एम एस एक्सेस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। एम एस एक्सेस के एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या-क्या हो सकते हैं? एम एस एक्सेस को इस्तेमाल करना बाकी डेटाबेस के मुकाबले काफ़ी ईजी होता है। एम एस एक्सेस को इस्तेमाल करने के लिए हम किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की ज़रूरत नहीं होती और एम एस एक्सेस में डेटाबेस क्रिएट और मैनेज करने के लिए ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस दिया जाता है। इसके डिसएडवांटेज देखें तो इसकी हानियाँ क्या-क्या हो सकती हैं, इनसे नुकसान क्या-क्या। एम एस इसका इस्तेमाल करने के लिए हमें पूरा का पूरा एम एस एक्सेस का पैकेज खरीदना पड़ता है, ये अकेला नहीं आता। एम एस एक्सेस में डेटा एक लिमिटेड अमाउंट में ही स्टोर किए जा सकते हैं, उसके बाद नहीं किए जा सकते। और इसमें सारा का सारा डेटा एक ही जगह स्टोर होता है। एम एस एक्सेस सिर्फ छोटे कामों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे छोटे कंपनी है, कोई छोटी दुकान है, या उन्हीं के लिए किया जा सकता है। जैसे बड़ा होने लगेगा ये डेटा भी हैवी होने लग जाएगा, आपका सिस्टम भी हैंग होने लग जाता है, है ना, और फिर डेटा चलाना भी आ, आ, मुश्किल हो जाता है। सो, दोस्तों आज का हमारा टॉपिक ये इतना ही था। बाकी आगे के टॉपिक्स के अंदर हम इसकी डिटेल्स में समझेंगे चीज़ों को कि कैसे क्या, हम हर टॉपिक के साथ समझते जाएंगे कि जैसे मुझे डेटाबेस क्रिएट करना है तो पहले हम डेटाबेस के बारे में समझेंगे कि व्हाट इज़ डेटाबेस, फिर उसके बारे में समझेंगे कि डेटाबेस क्रिएट कैसे करते हैं। ठीक है, सो वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन भी दबा दे। Thank you दोस्तों।